हेलो दोस्तो स्वागत आप सभी का आपके अपने क्रिष्णा सर मैश यूटूब चैनल पर कैसे हैं सभी उमीद है बढ़िया होंगे और तयारी कैसे चल रही है सभी कि वह भी अच्छी चल रही होगी चलिए NTPC के फोरम डाले होगे कापी समय हो चुका है हमको लगबग 10 मही ने जा चुके हैं और अभी तक एक्जाम का कोई अता पता नहीं है लेकिन जो भी है एक्जाम जब भी हो आप अपनी तयारी ऐसे ही बनाए रखिए और उम्मीद है कि आपने एक बार स्लेवर्स कंप्रेट करके एक बार रिवाईज भी कर लिया होगा अब देखो जरूरी ह है अमें उन चीजों पर फोकस करना जहांसे हमें एक्जाम में बहुत ज्यादा हिल्प मिलने वाली है जैसे हम NTPC के तयारी कर रहे हैं NTPC को टार्गेट कर रहे हैं तो सबसे पहले हमारा स्लेवर्स तो हो चुका है अब हमको उन वीक पॉइंट पर धान देना है उन पॉइ क्योशन आये हुए हैं सभी को सोलो करना है उसके अलावा डेली प्रेक्टी सेट के लिए आपको ओनलाइन टेस्ट लगाई है ताकि बहुत कुछ एल्प मिल सेके तो देखे सबसे पहले मैं इसी प्रकार मैंने यह सोचा क्यों ना हम मैं आपके लिए डेट वाइज एक्जा एक्जाम हुई थी जो पहली एक्जाम हुई थी तीन में 2016 को और जो पहली सिट का पेपर था उसमें कैसे कैसे क्योशन मैंस के में पूंचे गए हैं उसके उपर हम देखेंगे उन क्योशनों को हम सोलो करेंगे तो आप भी पैन को उठाईए और बैढ़ जाईए और कि चलो करते हैं सोल पहला एक्योशन और पहला एक्योशन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है और जल्दी से आप इसको सोल कीजिए ताकि आपने अपने आंसर मैस कीजिएगा जल्दी कीजिए देखो बिल्कुर सिंपल एक डाटा सेट का प्रसंड नो है तो मानना क्विचलन क्या होगा देखो एक बात का ध्यां रिखिए अब यह सुचो कि आप ऐसे क्योशन कहां से आ रहा है देखिए दोस्तों जो आपके NTPC में मैस आ रही है उसमें अर्थमेटिक भी है और एडवांस में साथ साथ इस्टेटिक्स भी है तो इस्टेटिक्स को इग्लोर ना कीज जरूत नहीं है जो प्रैसरन दे रहा है उसका रूट कर देजिए आपको मानने को चल मिल जाएगा तो प्रैसरन क्या दे रहा है नो तो नो का रूट करोगे तो क्या आएगा प्लस माइनस थ्री आएगा अब देखिए दोस्तों सबसे इंपोर्टेंट पॉइंट यह है कि ब्लस-3 आगया, अब आप पढ़के नहीं गए हो, या जल्द वाजी में होता है कि आपके एक्जामेई जो आपको option मिलेगा plus-3 मिलेगा, plus 3 मिलेगा, minus 3 मिलेगा और none मिलेगा, घीक है? इस प्रकार मानलों आपको option मिल रहे हैं, तो आप जल्दवाजी में क्या करोगे, कि plus minus 3 टिक कर आओगे, ठीक है नहीं है, तो ये नहीं करना है, exam में कभी भी जो आपका माननक विचलन होता है, देखो जो माननक विचलन होता है, कभी भी negative नहीं आ सकता है, जब negative नहीं आ सकता है, तो बज़ी सब plus minus 3 दोनों answer नहीं चो सकते, plus minus 3 आणसर टिक करे, इसका मतलब ये है कि माननक विचलन प्लस 3 नहीं भी और minus 3 नहीं भी होगा, minus में कभी भी negative नहीं आता है, minus में value आई नहीं सकता है, तो इसका मतलब क्या है, अपना answer क्योंगा, plus 3 होगा, यानि कि 3 जो answer है, वो आपका माना कुछलन से यह बिल्कुल क्या अंसर आएगा तीन आएगा भई तो इस इसका जरूर ध्यान रखेगा यह आपके पहले कुछन का अंसर है बिल्कुल सिंपल सा चलिए बढ़ते हैं दूसरे कुछन के तरफ और दूसरे कुछन आपके स्क्रीन पर जल्दी से लगाईए जल देखिए दूसरा क्यूशन विल्कुल सिंपल है कि सिंग एक वायर मैन के रूप में सिंग है कि सिंग एक वायर मैन के रूप में रोहिँद से दो गुना सख्सब रैसेयो दे रका है दोगना सक्सम है, तता वे मिलकर एक कारिया को दस दिनों में पूरा करते हैं, रोहित अकेला उस कारिया को कितने दिनों में पूरा करेगा, तो देखिए, सबसे पहले तो आपको ये दे रहा है, कि सिंग रोहित से दुगना सक्सम है, तो देखिए, जो सिंग है, और एक रोहि करता है दो ये इनकी वर्क efficiency का नूपाता गया ये इनका कारेजांता काणूपाता गया एक तरीके से कि Souingh की कारेजांता- रोहित से deugarna है येनि सिंघ एक दिन में दो काम करता है तोartosمكن दुगना है Wikiוש Hadid अब एक बात ध्यान दीजिए, आपसे ये पूचा जा रहा है कि इस काम को रोहित कितने दिन में कर देगा, अब पूरा काम है कितना वही, देखे, टोटल वर्क, आपसे लाइन बोली जा रही एक टोटल वर्क के लिए, कि दोनों, सिंग और रोहित, कि दोनों मिलकर उस काम को दस दिन में पूरा कर देते हैं, ये बोला जा रहा है, कि दोनों मिलकर उस काम को दस दिन में पूरा कर देते हैं, तो भाई साब दोनों मिलकर एक दिन में काम कितना करते हैं, तीन, जब दोनों मिलकर एक दिन में तीन काम करते हैं, तो भाई साब दस दिन में कितना काम करें यह िसका मतलब जो एत 30 काम है वह क्या आपका total वरक है, क्या है वैसा total वरक है अब इस 30 काम को में किससे करवाना है? रोहीस से करवाना है तो 30 काम में किसका वाग देंग रोहीत के efficiency कहा रोहीत के efficiency कितनी है? 1 आपका answer कितना आजाएगा? 30 दिन तो मुझे बताइए रुवीद उस काम को करने में कितना समय लेगा 30 दिन का समय लेगा रुवीद उस काम को करने में 30 दिन का समय लेगा बिलकुल simple question था या के NTP से 30 2016 को पहले shift का question है उम्मीद है कि जिसका answer आशर 30 दिन आया है बिलकुल सही जवाब है बिलकुल बहुत अच्छी बात है चलिए चलते हैं अगले question के तरफ जल्दी से लगाई एकले question बिलकुल simple question है जल्दी से लगा दीजिए बिना time खड़ाब करते हुई जल्दी करिए बई LCM SCF का question है कि दो संक्याओ का गुणनफल दिया हुआ है आपको 3060 जैसे कोई भी दो संक्याओ मालो A तो A गुणा भी बराबर दे रहागा आपको 3070 आपको और दिया हुआ है LCM LCM दिया हुआ है पिच्चा सी और आपसे पूचा जा रहा है SCF क्या होगा इसका इसका SCF क्या होगा देखिए दोस्तों सबसे पहले तो हमें कुछ चीजे ध्यान होनी सही है जब तक ध्यान नहीं होगे तो कुछ नहीं करवाएंगे देखो LCM गुणा SCF बराबर होता है A गुणा B दो संक्याओ के लैस है और मैस है जो दोनों संक्याओ के लैस है और जो मैस है जो LCM है वो SCF है दोनों का मल्टिप्लाई उन दोनों संक्याओ के मल्टिपल के बराबर होता है तो ध्यान दीजिए यानि LCM गुणा SCF बराबर A गुणा B अब आपको SCF निकाना रख दीजिए यानि LCM दे रहाएगा आपको 85 SCF पता करना है A कितना दिया हुआ आपको सुरी दोनों A गुणा B दिया हुआ आपको 3060 तो SCF कितना हो जाएगा आपका 3060 बटे के करोगे पिच्चे से ठीक है काटोगे तो या आज आएगा 36 SCF कितना आएगा 36 तो जिसका भी 36 आणसर था बिल्कूँ सही जवाब था SCF का 36 के लिए रहे सभी के तेकि एक क्यूसन को अभी इसमें होता है क्या कि सोल पेपर करने में एक तो खायदा यह मिलता है कि मिए पता लगता है कि लेओ पैट्चे-पैले कैसे-कैसे क्यूसन आए हुए थे और यह भी अंदाजा लग जाता है कि पुरी पैस की तेहरे हमें हमारी किसी साब से क्योंकि सारी टोपी को क्यूसन आपके सामने आ जाता है तो आपके weakness भी पता लग जाती है चलिए बढ़ते हम अगले क्यूशन की तरब और करिए जल्दी से सोल इसको जल्दी कीजिए बैज जल्दी कीजिए बिल्कुल प्रोफिट एन लोज का क्यूशन है कि एक दोकांदार फल खरीदने और बेचने में तोल से शेड़ चाड़ कर बिल्कुल छेड़ साड़ी बाड़ा क्यूशन है बैज देखो जहां रखना थोड़ा सा सावधनी बृतना छेड़ साड़ी की मामले में बिल्कुल सिंपल क्यूशन है नॉर्मल बिल्कुल टेंसन ना लीजिए कि एक दोकांदार फल खरीदने और बेचने में खरीदते टाइ वह वस्तु ज्यादा ले आएगा वजन में तोलने में और जब किसी ग्राफ को बेच हैगा तो पैसे तो एक लोग लेगे लेगा लेकिन एक लोग से कम में बेचा है तो उसका प्रोफिट डवल होगा इधर से भी प्रोफिट होगा तो आठवा परशन्ट का प्रोफिट ज माइनस Y फ्लस माइनस Xy बता 100 अगर लोस हो रहा है तो माइनस और प्रोफित हो रहा है तो प्लस ठीक है तो यहां पे प्रोफित की बात की जाए तो माइनस का यूज करेंगे ने 18 पर्षांड का प्रोफित है तो ध्यान दिजिए प्लस 18 प्लस 18 प्लस 18 इंटू 18 बटे 100 18 और 18 36 18 38 36 18 8 27 329 बटा 100 करेंगे तो या एगा 3.24 तो 36 प्लस 3.24 या हो जाएगा आपका 49.24% उसका जो total profit होगा वो कितना होगा? 49.24% बिल्कुल सही जवाब है बिल्कुल clear है है देख लीज़े विलकुल सिंपल है कितना सा अंसर है तुल कोल्ग सिंपलların है जलदी से करीई इसको जल्दी खितम करिए बयर जल्दी खितम करिए और वीडियो करे कर दोएको जैसे जैसे क्यूसन सोल कर लेते हो बाई जैसे जैसे वीडियो को share करते रहे हैं थोड़ी से हमारी वह help करते रहे हैं मैं आपके लिएतना कर रहा हूं तो थोड़ा होता आप मेरे बारे हैं सोफ दी सकते हो बाकि देखो जितना सपोर्ट करो जो परना सपोर्ट करने ही जिम्यदारी मेरी है बई चलिए बई संदीप एक बस 15% के आनी पर 1530 में बेचता है क्या कि उसन बोला जा रहा है कि जब उसने 1530 में कोई बस बेची है तो उसे 15% का लोस हुआ है ठीक है अब उसे 15% ला पाने के लिए बस को किस की मत पर बेचना चाहिए बलकुल सिंपल है कि उसना बई देगो आपको विक्रमुल निकानना है जब उसके प्रोपित होगा मुझे एक बात बता उसने फस्ट टाइम बस को बेचा है 1530 में जब उसने 1530 में बेचा तो भाई 15% का लोस हुआ था 15% का loss हुआ था, यह वी क्रेमूल है, जब 1530 में बेचा है, जब 15% का loss हुआ था, तो आप अच्छे से जानते हो, जो कोष्ट प्राइस होता है, जो क्रेमूल होता है, बेसिकली 100% होता है, तो 100% होता है, 15% loss पे बेचा है, तो बस तो कितने में गई होगी 85% पे, तो भाहिसा 15 1330 में बेचा इसके नीचे कितना आएगा पिच्चा सी क्योंकि तब 15% के हमें लोस हुआ था multiply अगर मुझे क्रेमल निकालना होता तो 100 से बुड़ा करता लेकिन मुझे क्या निकालना है कि मुझे 15% का प्रोफिट कब होगा कि जब मैं वस्तु कितने में बेचू कि मुझे 15% का प्रोफिट हो तो किस से multiply करेंगे हम 115 से क्योंकि हमें 15% प्रोफिट जाइए तो ध्यान दीजिए इसको calculate करेंगे पास से कड़ जाएगा 17 बार पास से कड़ जाएगा ये ते 20 बार ठीक है भी और ये कड़ जाएगा 17 नाम 15360 और ये नाम 207 यनű 2017 रुप है बहुत सिंपल के उसा न सब्सक्राइब बिल्कुल वजरूत नहीं है बहुत सिंपल के उसा ना जल्दी कतम करिये कर आ जल्दी करिये जल्दी करिये देखिये हाँ बई कर लिया देखिए बिल्कुल सिंपल कि उसने नितिस एक एपडी में रुपई ये निमेज करता है एक एपडी होती है उस एपडी में कुछ रुपई ये आप जानते हो बैंक का जो भी पिक्स डिफोजित होता है ठीक है उसमें कितने रुपई लगाए 10500 यानि आप प्रिंसिफल है वो है आपका 10500 रुपई कैसे लगाया है टाइम है 6 मेने का टाइम आपका 6 मां का और रेट है आपकी 20% वारसिक येरली ठीक है चक्रुवती ब्याज की तरफ पर निमेज किये गए है तो जिसमें ब्याज तीमाई सहीं जीता है जान दीजे ब्याज है जो त पर इपसे कितने राशे मिलेगी तो कितने राशी मिलेगी आपसे क्लोंचा जा रहा है तो दिहां सबसे अगर इयरली रेट लगती है तो नौर्मल इसको कंट कर लेते हैं लेकिन यहां पर निमेज पर लेपकों चीज जो तो आप मुझे एक बात बताईए एक वरस में यानिगी होता है तीन महां तो एक वरस में बारा मीनिया होते हैं तो तीन-तीन महीने के साफ़ से कितनी पिरिड बनेंगी कितनी हदी मनेंगी चार तो चार प्रवधी बनेंगी तो आपको यह दरग में यह 20% में चार का बाग बाग दे दिया आप वरस मन गया अब की टीमा ही आपकी ब्याज की दर लग रही है और आपको जो rate दे रही थी वो yearly दे रही थी तो चारत ये बारा कितना होगा है दो तीन दुनी 6 ये होगा है दो period तो period का मतलब होता है जब ब्याज टीमा ही लग रहा है तो 6 मेने में कितने बार ब्याज लग जाएगा दो बार ठ बढ़ गई तो डैड किस से गुणा करते हैं, 110 बटा 100 से, करते हैं नहीं करते हैं, सेम उसी तर एख, मेरे पाथ 10,500 रुपए, 10,500 रुपए, अब 2 बार व्याद लगेगा, 2 बार, क्योंकि 2 पीरड है, कितने परश्ण के साफ से लगेगा, 5 परश्ण के साफ से व्याद लगे इसी का ध्यान रहें, देखो काफी तरीके चक्रुती ब्याद सोल करने के लेकिन अभी मैं पेपर सोल करवा रहा हूँ तो बहुत सारी तरीके तो बता नहीं सकता, क्योंकि एक ही कुसमें टाइम हो जाएगा फिर तो, बेसिक से पढ़ने के लिए मैंने चक्रुती ब्याद का प्लेलिस्ट में जाके चेक कर लिए उसमें मैंने पांच-पांच तरीके से चक्रुती ब्याद सोल करवाया हुआ है, आप यह मस रहें जिए कि देखो से डारेट बता रहे हैं, ऐसे तो नहीं कर लेंगे, मैंने इसका बीसिक कॉनसेप्ट एक पांच-पांच तरीके से कैसे सोल की आजा सकता है, बहुत तरीके बतायों हैं तो आप आजाके देख सकते हैं, जब हम इसको कैल्कुलेट करेंगे, तो यह आएगा 11,576.25 यह कर लिना आगा, ठीक है, तो जिसका भी यह आँसर आएगा, बिल्कुल सही जवाब है, बैस अब, ठीक है, जिसका भी आँसर जल्दि कर डाले वीडियो करते रही जल्दी से अबही ताकि ज्यादाए ज्यादा बच्छे लाइव आ सके ज्यादाए ज्यादा बच्छे जुड़ाइंगे सीूडे pross ज्यादाए यद्यादा मैं आप तक अच्छा सचा content फूंच अपूंगा चलिए बिलकुल सिंपल है basic calculation question नहीं 33840 divided by 235 divided by 6 आप अच्छे से जानते हो जब भी division होता है तो सबसे पहले division जाता है कैसे इसको multiply बनाके जब multiply बनाएंगे तो संके नीचे चलिए जाती है यानि कि 33840 1 upon 235 गोना 1 upon 6 ठीक है यह नीचे चला जाएगा इसको गोना मदलेंगे तो यह नीचे चला जाएगी दोनों एक सफ nemसे जाएगे क्योंगे सबसे पहली बाग को शोल के जाता है तो संके नीचे चली जाती है काट निट के शोल गरेंगे तो यह आएगा 24 अच्छे से काट लेना आराम से जिसका भी आणसर चोईस आया एकदम सभी जवाब है चलिए घड़ते हम अगले क्यूशन की तरफ पटापट टाइम खराब नहीं करेंगे फटापट क्यूशन करने हैं बहुत सारे चलिए अगला क्यूशन बिल्कुल टेक्नोमेटर चार बटे 5 और दिया हुआ है आपको साइन बी बराबर 5 बटे 13 अपसे पूचा जा रहा है कोसेक A-B का मान क्या होगा देखें कितना अच्छा एक्यूशन है यह आपसे पूचा जा रहा है कि कोसेक A-B का मान क्या होगा सोच लिजी यह NTPC 2016 तीन मई पहली सिप में आया हुआ क्यूशन है बताइए कैसे करोगे जल्दी से लगाईए देखते हैं कितनों के सज्या आशर आते हैं अभी तक तो कर दिया होगा अब जल्दी से बताइए वही क्या करोगे देखो कोसेक A-B एक बात बताइए कोसेक का उल्टा कौन होता है साइन या साइन किसका उल्टा होता है कोसेक का कुछ भी मान लो तो एक कोसेक A-B बराबर मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ 1 अपॉन साइन A-B क्योंकि कोसेक धीटा वराबर क्या होता है 1 अपॉन साइन फिटा लिख सकता हूँ भाई साइसे लिख सकता हूँ इस चीज़ को मैं तो अब मुझे बताइए साइन A-B का आपने एक फोर्मुला पड़ा होगा क्या होता है भै sin a minus b वराबर होता है sin a cos b minus cos a sin b एक फोर्मूल होता है अगर पढ़ा हो तो कुछ याद हो ठीक है उम्मीद आपने मैनत किया तो बलकुल हो गई याद अब देखिए इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ इस फोर्मेट में sin a cos b minus cos a sin b ठीक है यानिकि अब मेरा काम हो गया वही जो चीज यह थी इसको मैं आराम से single angle में बदल लिया है तो अब मैं आराम से देखो sin a sin b minus b minus तो मुझे पता है लेकिन मुझे cos a or cos b minus b minus नहीं पता है मा आराम से निकाल सकता हूँ धान देजी एक बात बताई sin theta वरावर आप अच्चे से सान तो लाल बटे कक्का से sin theta वरावर क्य मुझे लंब टेक करण sin theta वरावर लंब टेक करण होता है यानिक यह तो लंब है और यह आपका करण है तो करण जब 5 है लंब 4 है तो बताए यह आधार कितना हो जाएगा 3 टिपलेट या दोनां से यह पहले टिपलेट होता है 3, 4, 5 का ठीक है वो जिनको नहीं आता हो आराम से निकाल देना भई देखो यहाँ पर लंब आपको 4 दे रहागा था करण आपको 5 दे रहागा था जब आधार निकालोगे तो 5 के स्क्वार 25, 4 के स्क्वार 16, 25 स्क्वार 16 जाएगा तो 9, 9 का रूट हो जाएगा 3 यहां से आधार यह 3 आया है बाकि याद होना चाहिए यह देरेट टिपलेट 3 होता है 3-4 पाकि टिपलेट बन रहाता है यहां पर अब आधार 3 आधार क्यों निकाला ब्यान दीजी मुझे निकालना है कोस A क्यों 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 क्यो तो आधार 12 हो जाएगा, यह 5-12, 13 का ट्रिप्लेट होता है, ट्रिप्लेट कमनला होता है, अगर आपको 5-13 दे दी जाए, तो आप आंक बंदर के लिक सकते हो, 12 होगे, तीसरी बुजा, देखिए, कोश B, तो कोश B बराबर के हो जाएगा, 12-13, आधार बटिकन, आधार बटिकन, कोस B वराबर, उजाएगा 12 बटा 13, अब वैल्यू रग दीजे, यहापर देखो, 1 अपोन, साइन E, साइन E कितना है आपका, गेरा, 5 बटे 13, माइनस कोस A, कोस A कितना है, 3 बटे 5, साइन E, साइन E, साइन E कितना है आपका, गेरा, 5 बटे 13, पांस, देखो, कैंसल मत किज़े रहने देजे इसको, क्यों, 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 यहापर कैंसल नहीं होगा, अब देखिए, 1 बटे 12 चोकू 48, बटे 13 बटे 65, पांस देख 15, बटे 13 बटे 65, 55, 55, LCM आएगर, LCM नीचे 55, आएगर, उखाँ जाएगर, उखाँ जाएगर, पॉलैट के उपर, और यह बनेगर, 48, मांस पंदर, 4.25 मैं पंदर रहो होता है 33 35 वर्टा 30 इसका स़ई जवाब होगा जिसका वी आनसर denken वर्टा 30 वर्टा 30 आया विल्कुर सहिजवाब है देखिए इसकी एन जुरा शूर पर अभी लास्ट आपके पास यादा ज्यादा दो-्तीन मेने हैं छॉब्रे नहीं हो लेकिन इस ट्वर करो कभी इसके विरोस उने पर आप कि पढ़ना है बस तो अभी पढ़ना है चले अगला करें तरह बढ़ते हूं कि जल्दी से बिल्कुर सिंपर बेसे कैलकुलेशन के उसनल हैं जल्दी करतिम किजिए बी जल्दे खत्म कीजिए बिल्कुल बेसिक कैलकुलेशन क्यूशन है साथ एक्स माइनस एक्स माइनस थ्री इसको सोलो करेंगे तो क्या आएगा आपके ओप्सन में आपके सामने है चारो तो देखिए मैं करवा देता हूँ टाइम खराम नहीं करेंगे साथ एक्स ब्रेक्ट के बार माइनस है तो यह हो जाएगा माइनस एक्स माइनस माइनस प्लस तीन तो साथ में से एक्स जाएगा च्हेक्स हो जाएगा यह हो जाएगा प्लस तीन बस इसका यह answer और यह आपके पास option में है बिल्कुल simple question था ठीक है चलिए next question के तरफ जल्दी कीजिए बई जल्दी कीजिए बिल्कुल बिल्कुल simple question है बई सब जल्दी करिए बिल्कुल simple question है कि टेली कॉम कमपनी का एक मिनट पचास सेकंड का बिल दस रुपय है एक मिनट पचास सेकंड एक मिनट पचास सेकंड इस एक मिनट पचास सेकंड हो मैंसे ले सकता हूँ एक मिनट में 60 सेकंड होता है और एक मिनट पचास सेकंड तो 60 और 50 60 मिनट साट सेकंड एक मिनट पचा सेकंड है साट सेकंड और पचा सेकंड कितने सेकंड होगए 110 सेकंड तो 110 सेकंड आपको बिल दे रहे है कितना दे रहे है दस रुपे का तो मुझे एक बात बताई एक सेकंड का बिल कितने का होगा 10 बटा 110 रुपे का अगर एक सेकंड का विल इतने का है तो आपसे यह पूँचा जा रहा है बताओ दो मिनट बीस सेकंड की कीमत क्या होगी दो मिनट बीस सेकंड की कीमत क्या होगी आपसे पूँचा जा रहा है कि दो मिनट बीस सेकंड की कीमत क्या होगी आप जानते हो दो मिनट यानि कि 120 और 20 सेकंड यहां, तो टोटल हो जाएगा यह 140 सेकंड, 120 सेकंड प्लस 20 सेकंड, 140 सेकंड का विल फूंच रहा है, कि अगर 110 सेकंड का विल इतना है, तो 140 सेकंड का विल कितने का होगा, अगर 110 सेकंड का विल दस रूपए, तो 1 सेकंड का विल होगा, 10 बटा 110 रूपए, तो 140 स सेकेंड का भी लोग अपने पास में 10 बटा 110 इसको में टिपाई कर देंगे 140 से 140 बटे 11 यह हो जाएगा आपका 11 एकम 11 तीन बचेगा 11 दोना 22 और 8 बज़े 11 साथ साथ रूप है लगब बारा रूप है साथ पैसे या सत्तर पैसे के बरावर हो जाएगा 12.7 रूप आपका बिल पी बढ़ते हम अगले क्योसें के तरब। बिल्कुल सिंपल के उसन जला को जल्दी कीजी बेसिकली common sense के बात है जब share के 4 प्यार होते हैं तो सुत्र मुर्ग के 2 होते होंगे क्योंकि यहां पर 2-4 का यह क्यों सुनाता है देखिए भी करें आया किसी का अनसर चलिए मैं करवा देता हूं एक चीडिया गर में share और सुत्र मुर्ग देखो सबसे पहले basic concept देख लो उसके बाद मैं इसको allegation से करवा दूँगा जान दीजिए share और सुत्र मुर्ग मान लीजिए share x और जो सुत्र मुर्ग है वो कितने है य तो share प्लस सुत्र मुर्ग अब मुझे बता आपसे बोला जा रहा है सिरो की गणना करके वे 80 है याई यहीं सिर गिने जाए तो 80 है अब सिर तो चाहे सुत्र मुर्ग सबके एक ही होता है बाई सब अगर 80 सिर काउंट कियेंगे तोटल इसका मुझा दोनों मिला कर भी 80 है यानि कि x प्लस y बराबर कितना है 80 यह तो equation नमर तस निकल गया गया यह से आगे मैं बात करो पैरों की बाई सबस एक सेर के चार पैर होता है अगर x सेर है तो टोटल पैर होगे 4x एक सुत्र मुर्ग के दो पैर होता है तो y सुत्र मुर्ग है तो टोटल पैर होगे 2y और टोटल पैरों के संक्या आपको दे रहे किए 200 ठीक है यह equation नमर सेक्ड हो हो जाएगे लेकिन इस equation को मैं आगे solve कर सकता हूं ये पूर equation 2 से divide हो रही है तो देखिए ये हो जाएगा 2x ये हो जाएगा y ये हो जाएगा 108 ये equation number second अब इन दोनों equation को solve कर लिजा आप अच्छे से जानते use elimination method लोपन भीदे लगा लो प्रतिस्ता पन लगा लो कुछ भी लगा लो कैसे भी कर लो answer आजाएगा देखिए इस में से मैं इस से में गठा रहा हूं तो ये minus ये minus हो ये minus हो गया लेकिन आपसे क्या पूछागा है सुत्र मुर्ख कितने है बाइस सब दोनों मिला कि 80 है जब सेर 20 आ गया तो दूसरा क्या जाएंगे 60 यानि कि x प्लस y बराबर जब आपको किसी भी equation रख दू x प्लस y बराबर जब आपको 80 दे रखा है तो x का मान या रख दू 20 प्लस y ब जो ना कि करना है हमें allocation लगाना है बिलकू सिंपल पड़ेगा allocation कैसे लगाना है बेसा बिलकूर सिंपल है 10 और लिख लो सेर एक तरफ लिख लो शुत्र मुर्ग इतना तो confirm कि total हम इस सेर मिलहा है सब्याह Аप तो यह मान लो कि शरे के सारे सेर है थोड़ी देर के लिए मान लो कि सारे के सारे ही सेर है तो मेरे वाई मुझे एक बात जाहिए सेर के नीचे सेर मान लिए तो एक सेर के चार पैर होते हैं तो भाई साब 80 सेर के कितने पैर हो जाएंगे 320 ठीक है अब जान लिए सुत्र मुर्ग भाई साब सुत्र मुर्ग अब थोड़ी दर के लिए मान लो वैसे ही कि सारे के सारे सारे सुत्र मुर्ग एक सुत्र नुम्र के दो पैर होते हैं तो भाई साथ 80 सुत्र नुम्र के कितने पैर होंगे 160 लेकिन ये बात भी गलत है ये बात भी गलत है पैर टोटली कितने है 200 तो बीच में आएगा 200 यह दोनों का मिला के जो होता है वो रिजल पीच में आता है अब इन दोनों को मैनिस कर पाता गया एक अनुपात तील देखो ऐसा क्यों होता है यह समय है जब बेसिक पड़ाऊंगा इसका अलिगेशन का तब बताऊंगा कि शुत्र मुर्ग यह समय हमना कि उघिया इसका तो अलिगिया अलिगेशन की तरफ शलते हैं लेंगविज में काफी बड़ा क्यूशन है लेकिन बिल्कुल सिंपल क्यूशन है अगर थोड़ा सा मायन लगाओगे थोड़ी से खोफड़ी यूज गरोगे तो जल्दी से कर दीजे जल्दी से जवाब दीजे क्या आणसर होगा अपने इसाब से यह एंटी पिसी 2016 में पहले सिफ्ट में आया हुआ क्यूशन है वह देखे कितना जल्दी कर पाते हो आप कितना सोच पाते हो बस सोचने पर डिपेंड है क्यूशन देखो लक्षमी दो रंग के काले और बूरे मोजे फेंती है एक लक्षमी नाम की लड़की है जो दो रंग के काले और बूरे मोजे फेंती है काले और बूरे ठीक है अब उसके पास एक दराज में कुल बीस काले रंग के मोजे और बीस बूरे रंग के मोजे हैं एक दराज है मान लो इसके अंदर उसके पास काले और बूरे दोनों प्रकार के मोजे हैं भरे हैं इसके अंदर बीस काले और 20 बूरे हैं सुनना द्यावने बहुत अच्छा क्यूशन है कि 20 काले मुझे है 20 बूरे मुझे है मान लीजे कि उसे हंदेरे में मुझे बाहर निकालने है उसको वो देख नहीं सकती उस टाम के वो देखेगा नहीं अंदेरे में चाहिए उसको कितने मुझे बाहर निकालने होंगे अब इसमें से उसे बिना देखे कितने मुझे बाहर निकालने कम से कम ज़्यादे ज़्यादे तो पूरे निकालने के तो जाइड से बात एक जोड़ा तो मैचिंगा निकलेगा एक मोज़ा निकाला मालो पहले बार जब एक मोज़ा निकाला तो वो निकल गया आया काला ठीक है मैचिंग नहीं हुआ इसका मुलब मैचिंग होए तब तक काम करना अब जब तीसरी बार हाट डालेगी जहान से सुनना अब जब तीसरी बार हाट डालेगी तो भाई सब चाहिए काला मोज़ा निकलेगा या मालो काला नहीं निकला बूरा निकला तो भी मैचिंग तो बन गई ना काला निकला तो भी पहले से काला बारा चुका है बूरा निकला तो भी बूरा पहले से बारा चुका है कोई दिक्कत वाली बाद नहीं है न एक काला और एक बूरा जाहर सी बाद है पहले अगर दो राउंड करेगी दो बार निकालेगी या तो हो सकता है दोनों सेम आ जाए लेकिन गारंटी नहीं है उसने फिक्स से बोला है सुनिस सित करा है कि सुनिस सित हो जाना चाहिए सुनिस सित का मतलब है चाहिए कुछ भी हो जाए किलियर हो जाना चाहिए खहने का मतलब यह है पहली बार देखो वो कम चांस होता है कि दोनों बार में एक ही जोड़ी के काल है तो काला या जाए दूसरी बार में बट ये fix है, तीन बार निकालने पर एक matching जोड़ा जरूर ही बनेगा तो इसका सही answer कितना होगा कितने मुझे निकालने पड़ेंगे तीन बार, या तीन मुझे निकालने पड़ेंगे उसको, clear है यहां तक जिसका भी answer यह था, बिलकुँ सही जवागता है चलिए, बढ़ते हैं, हम अगले question की तरब कर दीजिए बिलकुट simple question है बिलकुट simple question है, basic calculation question है बिलकुट simple question, basic calculation question है ग्यारा सो बाग, 5.5 मैं थोड़े पहले बताया था, ग्यारा सो बाग गुणा एक बटा 5.5 हो जाएगा, point ठाएगे तो एक जिरूप पर ग्यारा से सो बार, ग्यारा से पाँच बार, 5 दूनी दस कितना अंचरा जाएगा, 200 टाइम क्राब नहीं करेंना है, जिसका भी दोस्तो आंचरता सही जवाब था भई, ठीक है, हाँ, इस क्यूशन को करिए भई, profit and loss का क्यूशन है, बिलकुल simple है, जल्दी से करिए, देखिए, एक वस्तो को जब 6 परसेंट और 12 परसेंट के लाब से बेचने पर, विकरें मुल में 3 गंतर निलता है, यहिनि जब 6 में पर scarce पर spilled बेचता है, एक बार 2 पर्सेंट पर बेचता है, तो दोनों की कीमत के बीच में, कितने ये गन्तर आता है 3 रूपै का तो दोनो === के बात कर रहा है SP1, SP2, निकाल सकते हैं, एक बार 6% के प्रोफिट पर बेचए एक बार 12% के प्रोफिट पर बेचए जब एक दोनों लाब के बीच कितने का डिफ्रेंस है तो डिफ्रेंस के नीचे डिफ्रेंस है आपको पहला विक्रह मुल्क चाहिए तो यहां भी सेम रहेगा लेकिन गुणा किसे करोगी दूसरा विक्रह मुल्क चाहिए तो 112 से तेन वटा चैसे तीन वटा चाहिए गाटों के 35 बार यह दो से गाटों के 56 यानि आपका सही जवाब वह ओगा त्रेपन अनुपात चंपन सीधा सा जवाब है कि दोनों विक्रह मुल्क का नुपात क्या होगा दूनोों के विक्रमुला लगा लगा है कोई भी वस्तु में वती है जो उसके विक्रमुल ओता हुँ होता है 100% एक बार इसको इसके दो विक्रमुल जें पहली बार तो इसको 6% के लाप पर बैच कितने बेच दिया 106 में दूसरी बार माले सोर को मालो 6% पर बेचा तो 106 बेच दिया 12% के लाप पर बेचा तो इसको बेच दिया 112 में काट ली जा रहां दोने विक्रे मुलका नो पाता जाएगा 53 अनो पाथ 56 ऐसे भी कर सकते हो इतना अगर लखणा नहीं करना साथ है तो ठीक है क्लियर है सभी के वेरी गुड चलिए अगला क्यों सन गल्दी से करिए अगला क्यों सन बिल्कुर सिंपल है यदि कोटेक्स बराबर पांस अबटे बारा ट्रिक्नोमेटर का क्यों सन जल्दी से कर दीजिए देखो क्यों सन जल्दी कोट एक्स बराबर पांस अबटे बारा और आपसे जो पूशा जा रहा है वो पूशा जा रहा है कोश एक्स क्या होगा बिल्कुर सिंपल है बिल्कुल सिंपल द्यान दीजिए लाल बटे का का यूज़ गरिये वै साइन कोस टैन कोट कोट बरावर होगा आधार वट्टे लम ये तो होगा आधार ये होगा लम अब यवी मनें बताया थुड़ दर पहले 5 बारा तेरा का ट्रिपले लग जाएगा यहाँ पे यानि आधार 5 ये लम बारा तो कण कितना आगा तेरा हाँ वही कोस एक्स जान दीजी बढ़ाओं से मत बनाओ डाइडी हो जाएगा देखो कोस बरावर होता है आधार वट्टे करण ये तो जाएगा आधार वट्टे करण और सेक बरावर होता है करण वट्टे आधार उल्टा होता है बस ठीक है साइन, कोज, टैन, कोड, सेक, कोज, सेक, तो कोज, आधार बटे कन, साइन, कोड, सेक, सेक, यह आते है तो करण बटे आधार, तो करण बटे आधार, रख दीजी, आधार, पांच है, करने कितना है, तेरा, प्लस, करने कितना है, तेरा, आधार कितना है, पांच, कीजिए सोल, 1355 ये आपका LCM आजाएगा 1355 525 5 से 13 भार कटेगा 13ๆ 169 added कर दीजिए कितना हो जाएगा 9 और 514 16 7 2 9 194 बटे 65 ये आपका सही जवाब हो जाएगा जिसका भी 194 बटे 65 Dipasar आए बिलकुर सही जवाब है समझ भागई चलिए अगले कुशन के तरह बढ़ते हैं हूँ चलिए बिल्कुल सेपल कुशन है एक नियमित वह बच देखो नियमित नियमित का महला होता है रेगुलर मतलब नियमित वह बोले तो जिसकी सभी बुझाई बराबर होती है जिसकी बहुत सारी बुझाई ओ टीक है प्रत्यक आत्री कौण दे रहाका है Budd stör iron का बहुबच का प्रत्यक आपको आत्री कौण दे रहाका है sum of external angle is 180, sorry 360 degree होता है, किसी भी बहुभुज के भाहे कोनों का यह कितना होता है, 360 degree, अब ध्यान दीजिए, आंत्रिकोन, जैसे कोई बहुज है मानलो, इस प्रकार बना होगा है, जो भी है, इस प्रकार मानलो, तो जो इस बहुज है, इस प्रकार मानलो, तो जो इस बहुज है, internal angle, internal plus external, दोनों का sum होता है, 180 degree, अब आपको internal angle कितना दे रहा है, 160 degree, और external के बारे मैं भी नहीं पता, 180 degree है, तो external angle हम निकाल सकते है, 180 degree, minus 160 degree, तो external angle जो आपका आगया, वो कितना आगया, 20 degree, यानि जो आपका ये वाला कोन, भाहे कोन, वो आगया, आपका 20 degree, अब आपसे भजाओ की संख्या, निकाल सकते हो, ठीक है, कैसे, किसी भी भगुज की, जो सारे गायकोन होते है, सबी गायकोनों का योग होता है, 360 degree, और एक कोन बीस डिगरी का है, तो भजाओ की संख्या N वराबर हो जाएगा, 360 में किसका वालाक लगा तो 20 का, कितने हो जायगी, भजा कि एक क्यूशन में सारा मभूज बढ़ा दूवत इंपोसिवल है इसके लिए तो आपको बेसिक वीडियो बेंजार करना पड़ेगा ठीक है क्योंकि आपते यारी नहीं किये तो आप गलती आप किये आपके इसमें ठीक है तो जिसका भी यह सही जवाब था चलिए एम बराबर एक एन बराबर मैनस सार और आपसे पूशा जा रहा है जल्दी कीजए वह देखो तीन के प्लस टू एम अपोन टू एन मैनस थ्री के की वैल्यू क्या होगी ठीक है यह आपसे पूशा जा रहा है अब देखिए वै, value रगदो, cdc वाद, 3, k की value क्या दिया रखिया, minus 3, plus 2, m की value क्या दिया रखिया, 1, 2, n की value कित्ती दिया रखिया, minus 4, minus 3, k की value कित्ती दिया रखिया, minus 3, बस, शोलु करू, 3 गुणा minus 3, minus 9, plus 2, 4 दूनी 8, minus k, और minus minus plus 3, minus 9, minus 9, plus 2, minus 7, minus 8, plus 9, plus 1, minus 7, बट एक, answer will be minus 7, ठीक है, जिसका भी answer minus 7, था बिल्कुद सही जवाब है, ठीक है, आगया सबी के समझ में, देखिये दोस्तो, थोड़ा सी, रात का टाइम है, बहुत टाइम हो चुका है, थोड़ा मैं धखान मैसेज कर रहा हूँ, आज के लिए इतना ही काफी है, अभी भी देखो, कुछ क्यूशन है, अभी भी इस डेट को जो एकजाम होई, तीन महीं 2016 लगो, आई हो यह क्यूशन है, कुछ रह रहे हैं, तो वो आगे डिसक्स करवाद हूँ, अगर आप चाहोगे, तो अच्छा feedback दोगे तो, तो एक तो थोड़ा सा देखो, जितना कर सकते हो, जितना share मार यह वीडियो को, ताकि मुझे भी थोड़ी help मिले, अगर आप चाहते हो, कि ऐसे ही मैं NTPC के पेपर सोल करवाँ, तो आप एक काम कीजिए, अपने comment box है, उसमें अपनी राय दीजिए, कि हाँ सार, आप यह चीज कंटिनियूर करिए, तो मैं इसी चीज को कंटिनियूर करूँगा, अगर आप साते हो, कि नहीं सरक पूरी classes ही ली जाए, basic to basic, पूरे topic wise, तो मैं वो भी करूँगा, तो ठीक है, थोड़ा सा साथ मनाये रखिए, और अपने तयारिये इसी तरह कंटिनियूर करिए, देखो, कब एक्जाम लग जा ठीक है, चली, ज्यादा बात नहीं करेंगे, ठीक है, good luck, good bye